जय हिंद दोस्तों तो कैसे हैं आप लोग? तो आज हम लोग बात करने वाले हैं Vivo IPL 2021 पार्ट टू के बारे में। पार्ट वन दोस्तों मई में हुआ था, जहां पे 30 मुकाबले खेलने के बाद पेंडेमिक के कारण आईपीएल को बीच में ही रोक दिया गया था। उसके बाद दोस्तों बाकी के मैच अब फिर से होने वाले हैं। कल से ये मुकाबला स्टार्ट होगा, जो कि पहला मुकाबला दोस्तों एमआई और सीएसके के बीच में खेला जाएगा Vivo IPL पार्ट टू का। तो दोस्तों इसी मैच में पूरी कंप्लीट एनालिसिस इस वीडियो में देने वाला हूं, जिससे आपको मदद होगी ड्रीम टीम बनाने में और fantasy ऐपों में 100% विनिंग करने में। तो पहले ये बात कर लेते हैं दोस्तों, आपको इस कंप्लीट वीडियो में क्या-क्या जानकारी मिलने वाली है। पहले तो दोस्तों आपको स्टेडियम के बारे में बताऊंगा, पिच रिपोर्ट कैसा रहेगा, वेदर रिपोर्ट कैसा रहेगा, बैटिंग पिच रहेगा या बॉलिंग पिच रहेगा, किसको प्रेफरेंस मिलेगा, तो दोस्तों वो बताऊंगा। उसके बाद मैं दोस्तों बताऊंगा कुछ रिकॉर्ड्स दोनों ही टीमों के बारे में, कैसा रिकॉर्ड चल रहा है इनका, कैसे प्लेयर है, किस किन के पास कैसे प्लेयर है, किन के पास कैसा प्लेयर है, किनको खिलाना चाहिए किनको नहीं खिलाना चाहिए वो बताऊंगा। उसके बाद दोस्तों आपको मैं Playing 11 में बताऊंगा कौन से प्रोबेबल Playing 11 इस मैच में खेलेंगे और आपके लिए की प्लेयर इस मैच में कौन रहने वाले वो बताऊंगा, कौन से की प्लेयर रहेंगे, कौन किनको आपको अपनी टीम में रखना जो आपको 100% विनिंग करवा सकते हैं, किनको कप्तान और वाइस कप्तान बनाना है वो भी बताऊंगा दोस्तों। तो पूरे कंप्लीट वीडियो में बने रहेंगे इतने सारी जानकारी के लिए। और दोस्तों अगर वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर करेंगे, शेयर भी करेंगे और चैनल को SUBSCRIBE भी करेंगे। तो चलता हूँ दोस्तों, आपको स्टेप बाय स्टेप पूरी एनालिसिस समझाता हूँ। तो पहले दोस्तों आपको पता ही है कि ये मैच नंबर थर्टी है, जो Vivo IPL का मैच नंबर थर्टी है। एमआई वर्सेस सीएसके के बीच में खेला जाएगा ये मैच, जो कि 19 सितंबर, जो कि कल का दिन है, संडे का दिन है, तो साढ़े सात बजे ये मैच खेला जाएगा। यूएई में खेला जाएगा दोस्तों। इंडिया में ये मुकाबला नहीं हो रहा है, यूएई में स्टार्ट हो रहा है। दूसरा जो पार्ट भाग, भाग टू है आईपीएल का, वो यूएई में खेला जा रहा है, जो कि ग्राउंड है दोस्तों दुबई इंटरनेशनल स्टेडियम, जहां पे दोस्तों ये स्टेडियम यूएई में स्थित है। यहाँ पे जो एवरेज स्कोर बनता है वो एक सौ चौवन रनों की एवरेज स्कोर बनती है और जो बैलेंस पिच रहता है वो 55% का सपोर्ट रहता है। जो बैलेंस पिच रहता है, बैलेंस जो पिच बिहेव करता है वो 55% और बैटिंग पिच दोस्तों 45% है, तो बैटिंग को भी सपोर्ट थोड़ा सा इस पिच में है दोस्तों। पेसर को यहाँ पे 62% का सपोर्ट है और स्पिनर को 38% का सपोर्ट है। तो दोस्तों पेसर भी विकेट ले सकते हैं और स्पिनर भी पीछे नहीं रहेंगे, स्पिनर भी आपको विकेट निकाल कर देंगे। तो आपको परफेक्ट कॉम्बिनेशन इस मैच में आपको खिलाना पड़ेगा। तो ओवरऑल दोस्तों बैलेंस पिच रहने वाली है, हालांकि थोड़ी सी बैटिंग को सपोर्ट मिलेगी जरूर। वेदर क्लियर स्काई रहेगी, टेम्परेचर 36.46 के आसपास टेम्परेचर इस मैच में रहने वाली है। गुड कंडीशन रहेगा क्रिकेट के लिए। अच्छी खासी दोस्तों आपको यहाँ पे मैच देखने को मिलेगा, जो कि पहला मुकाबला एमआई और सीएसके के बीच में तगड़ा मुकाबला आपको खेलने को देखने को मिल जाएगा। अब बात कर लेते हैं इन दोनों के जो बीच में आपस में मुकाबले खेले गए हैं रिसेंट के पांच मुकाबले, तो वो बात कर लेते हैं दोस्तों। तो रिसेंट के पांच मुकाबले में मात्र सीएसके एक ही मुकाबला जीता है और एमआई दोस्तों यहाँ पे देख रहे हैं चार मुकाबले जीता है। मुंबई इंडियन का पलड़ा भारी रहता है जब ये सीएसके के खिलाफ में भिड़ते हैं।
ऑल ओवर की बात करें दोस्तों हेड टू हेड मुकाबले तो 30 मुकाबले इन दोनों के बीच में अभी तक पूरे आईपीएल में खेले गए हैं, पूरे जितने भी आईपीएल सीजन हुए हैं, जहां पे सीएसके को मात्र 12 मुकाबले में जीत का मुंह देखना पड़ा था और एमआई को 18 मुकाबले में जीत का यहाँ पे मिला था दोस्तों सहरा। अब बात कर लेते हैं लास्ट के पाँच मुकाबले में, तो ये तो आप लोग जान गए रिसेंट जो मतलब जो पार्ट वन में मुकाबले हुए थे, बीच के मुकाबले जो 30 मुकाबले हुए थे, उसमें से दोस्तों जो रिसेंट के पांच मुकाबले ये खेले थे, जिसमें से सीएसके दोस्तों लगातार चार मुकाबले जीता था और लास्ट मुकाबला ये हारा था, जो दोस्तों बीच में छूटा हुआ था। पार्ट वन का मैं बात बता रहा हूँ यहाँ पे। एमआई की बात करें दोस्तों, एमआई भी तीन मुकाबले जीता था रिसेंट में और दो मुकाबले ये लॉस किया था। ये जो पॉइंट टेबल आप देख रहे हैं यहाँ पे जो इनका रिकॉर्ड बता रहा हूँ, इस सीजन में जो तीस मुकाबले पहले पार्ट वन में खेले गए हैं, वहाँ पर दोस्तों सीएसके सात मुकाबले खेला था, जिसमें से पांच मुकाबले वो विन किया था और दो मुकाबले हार कर दस पॉइंट के साथ ये सेकंड नंबर पे पोजीशन पे थी। और एमआई सात मुकाबले खेलकर चार यहाँ पे मुकाबले वो जीता था, तीन मुकाबले लॉस कर कर छः पॉइंट के साथ ये चौथे मुकाबले में मतलब चौथे पॉइंट के टेबल में ये थी, ये मेंटेन की थी दोस्तों। तो ये पूरी कंप्लीट जानकारी थी आपके जो रिसेंट जो मुकाबले हुए थे पार्ट वन में, वहाँ से आपको ये समझ में आ गया होगा। अब चलते दोस्तों इस मैच में जीतने की चांसेस किनकी ज़्यादा है, तो दोस्तों जीतने की चांसेस यहाँ पे एमआई की फिफ्टी थ्री परसेंट की है और चेन्नई की मात्र फोर्टी सेवन परसेंट की है। हालांकि दोस्तों कांटे की टक्कर होने वाली है और दोनों ही मुकाबले अच्छे देखने को, दोनों ही टीम अच्छी है, तगड़ी टीम है, दोनों ही में अच्छा मुकाबला आपको देखने को मिल जाएगा। इस मैच को आप देख सकते हैं डिज्नी हॉटस्टार प्लस पे। तो दोस्तों वीआईपी में इस मैच को आप देख सकते हैं और अगर आप फ्री में देखना चाहते हैं तो हमसे आप टेलीग्राम पे संपर्क करें। टेलीग्राम पे नीचे डिस्क्रिप्शन पे लिंक है, वहाँ मैच से पहले आपको लिंक दे दिया जाएगा, या फिर हमें दोस्तों इंस्टाग्राम में फॉलो करके आप वहाँ पे मुझे डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं, वहाँ पे मैं बता सकता हूँ आपको कि फ्री में आईपीएल कैसे देख पाएंगे। अब बात कर लेते हैं दोस्तों जो पॉइंट है इनका पर मैच जो एवरेज है दोस्तों, जो 30 मुकाबले खेले गए थे उनमें से जो ये सात और छः मुकाबले खेले थे जो प्लेयर, वहाँ पे जो एवरेज पॉइंट इनका पर मैच निकल कर आ रहा था वो मैं बात कर लेता हूँ। तो रिकू चेन्नई की तरफ से बात करें दोस्तों, गायकवाड़ 44.1 एवरेज था इनका पर मैच में, सात मैच ये छः मैच खेले होंगे तो उसमें से इनका पर मैच का 4.1 स्कोर था। तो मतलब हर मैच में ये इतना का औसत से स्कोर बनाते थे, पॉइंट देते थे आपको Dream11 पे। तो दोस्तों ये आपके लिए अच्छे ऑप्शन हो सकते हैं, ये अच्छा पॉइंट दे रहे थे स्टार्टिंग के मैचों में। रॉबिन उथप्पा को जगह दिया गया है दोस्तों, इस मैच में खेल सकते हैं। अब ये भी एक भी मैच नहीं खेले हैं चेन्नई की तरफ से, इस मैच में खेल सकते हैं, अच्छा परफॉर्मेंस दे सकते हैं, गारंटी नहीं है लेकिन दे सकते हैं। मोइन अली दोस्तों तगड़ा परफॉर्मेंस दे रहे थे स्टार्टिंग के मैचों में, ये 79.5 के औसत से आपको पॉइंट दे रहे थे fantasy ऐपों में, तो इनको भी आपको रखना चाहिए अपने टीम में। ऑलराउंडर की भूमिका में रहेंगे, ओपनिंग मतलब ओपनिंग नहीं, सेकेंड डाउन आपके बैटिंग आएंगे तो अच्छे खासे ये भी रहेंगे। सुरेश रैना दोस्तों उसने असरदार नहीं थे, ट्वेंटी 9.1 के औसत से आपको पॉइंट दे रहे थे पर मैच में। अंबाती रायडू भी अच्छे अच्छे खासे फॉर्म में नहीं थे, 30.6 के यहाँ पे औसत से आपको पॉइंट दे रहे थे। एम एस धोनी की बात करें जो कि कप्तान थे, वो भी दोस्तों कुछ पॉइंट नहीं दिए थे, लगभग ये 16 के आसपास के पॉइंट दिए थे। तो 16 के आसपास पर मैच ये पॉइंट दिए थे, तो उनकी इतना कारगर नहीं थे। इस मैच में शायद दोस्तों इन तीनों में से आप अंबाती रायडू को ट्राई कर सकते हैं, जो कि आपको फ़ायदा दे सकते हैं। जडेजा की बात करें दोस्तों, ये पर मैच 72 पॉइंट दे रहे थे दोस्तों, पर मैच का औसत था इनका, तो ये भी अच्छे खासे आपके लिए बेस्ट रहेंगे। हेजलवुड को दोस्तों यहाँ पे ट्राई किया जा रहा है क्योंकि दोस्तों दो यहाँ पे बड़े यहाँ पे आपके सैम करन इस मैच को नहीं खेलेंगे और दोस्तों यहाँ पे आपके डुप्लेसिस जो फाफ डुप्लेसिस है इस टीम से इस आईपीएल में नहीं खेल रहे हैं दोस्तों, मतलब ये सेकेंड पार्ट में नहीं खेल रहे, पहले पार्ट में तो वो थे, सेकेंड पार्ट में वो नहीं खेलेंगे। वो सैम करन दूसरे मैच से आएंगे तो दूसरे मैच से हेजलवुड की जगह आपको सैम करन देखने को मिल सकते हैं। शार्दुल ठाकुर दोस्तों जो कि 24.5 के औसत से आपको पॉइंट दे रहे थे और लुंगी इंगड़ीनी की बात करें दोस्तों 51 के औसत से आपको पॉइंट दे रहे थे कि ये दो तीन ही मैच खेले होंगे लुंगी इंगड़ीनी, तो इस मैच में अगर खेलेंगे तो आपके लिए बेस्ट ऑप्शन रह सकते हैं। दीपक चार 40.6 के आसपास के आपको पॉइंट दे रहे, तो ये भी आपके लिए बेस्ट ऑप्शन इस मैच में आपके रहने वाले हैं। अब बात कर लेते हैं मुंबई की तरफ से, तो मुंबई की तरफ से जो Playing 11 रहने वाले हैं दोस्तों वो Rohit Sharma, Quinton de Kock, Surya Kumar Yadav, Ishan Kishan, Kieron Pollard, Hardik Pandya, Krunal Pandya, Nathan Coulter या फिर जयंत यादव में दोनों में से कोई एक ही खेलेंगे। राहुल चहर, जसप्रीत बुमराह और ट्रेंट बोल्ट आपके इस मैच में खेलते हुए दिख जाएंगे। अब बात कर लेते हैं दोस्तों इनकी जो औसत आपके जो पॉइंट थी पॉइंट टेबल में उसके बारे में, तो उसके बारे में पॉइंट की बात करें तो यहाँ पे दोस्तों रोहित शर्मा की बात करें तो 49.7 का जो औसत था इनका वो था इनका स्टार्टिंग के आईपीएल के मैचों में। उसके बाद दोस्तों क्विंटन डिकॉक की बात करें तो 43.3 की और सूर्य कुमार यादव की बात करें तो 42.1 की थी। ईशान किशन की बात करें तो 19.6 की थी और यहाँ पे किरण पोलार्ड की बात करें तो 51.7 की थी। हार्दिक पांड्या की बात करें तो 7.13 की थी और यहाँ पे आपके कुणाल पांड्या की बात करें तो 39 के ये ऑलराउंडर थे, बॉलिंग भी करते थे, विकेट भी लेते थे, मतलब बैटिंग भी कर लेते थे। और कुल्टन और जयंत यादव की बात करें तो 4 और थर्टी ट्वेंटी थ्री का औसत था इनका पर मैच का पॉइंट देने का। राहुल चहर की बात करें तो 51.5, 51.1 का था, विकेट अच्छे खासे ले रहे थे। राहुल चहर आपके लिए बेस्ट ऑप्शन इस मैच में भी हो सकते हैं। और यहाँ पे जसप्रीत बुमराह की बात करें तो 32.9 से दे रहे थे और ट्रेंट बोल्ट की बात करें तो 41 के औसत से ये आपको पॉइंट दे रहे थे। तो ये थे दोस्तों आपके लिए कुछ जानकारी जिससे आपको फ़ायदा होगा टीम लगाने में और प्लेयर चुनने में। दोस्तों आप बात कर लेते हैं जो प्रेडिक्शन मेरे तरफ से आ रहा है की प्लेयर इस मैच में कौन रहेंगे आपके लिए बेस्ट जो Playing 11 रहने वाले हैं, जो आपके लिए बेस्ट ड्रीम टीम आपके लिए रहेंगे वो आपके दोस्तों विकेट कीपर के सेक्शन में क्विंटन डिकॉक रहेंगे जो कि की प्लेयर भी रहने वाले हैं।
बैट्समैन के सेक्शन में आपके सूर्य कुमार यादव, रोहित शर्मा, ईशान किशन, अंबाती रायडू और सुरेश रैना की जगह आप एक ऑलराउंडर जो कि आपके यहाँ पे दोस्तों जडेजा को भी ट्राई कर सकते हैं या फिर सुरेश रैना की तरफ से भी जा सकते हैं। और मोइन अली आपके दोस्तों ऑलराउंडर के सेक्शन में रहेंगे। आप यहाँ पे दोस्तों पोलार्ड को भी ट्राई कर सकते हैं, लेकिन मोइन अली को छोड़िएगा नहीं, वो भी आपके लिए बेस्ट ऑप्शन है दोस्तों। उनको आप अपने टीम में रखना है और हो सके तो वाइस कप्तान और कप्तान के ट्राई कर सकते हैं। बॉलर के सेक्शन में बात करें दोस्तों राहुल चहर, बुमराह और आपके यहाँ पे दीपक चहर और ट्रेंट बोल्ट आपके इस मैच के जो कि बेस्ट ऑप्शन रहने वाले हैं, जो कि इनको 100% नहीं मतलब 90 और 80% के बीच में लोग रखेंगे अपनी टीमों में, आपको भी ज़रूर रखना है दोस्तों अगर आपको जीतना है तो। तो ये दोस्तों कंप्लीट जानकारी थी। इनके अलावा आपके लिए कप्तान और वाइस कप्तान के और भी ऑप्शन होते हैं, जो दोस्तों यहाँ पे आपके कप्तान के ऑप्शन दोस्तों क्विंटन डिकॉक होते हैं, रोहित शर्मा होते हैं, दीपक चहर होते हैं और आपके यहाँ पे दोस्तों एस यादव, सूर्य कुमार यादव और वाइस कप्तान के ऑप्शन में Quinton de Kock, Lungi Ngidi, Trent Boult और मोइन अली आपके वाइस कप्तान के ऑप्शन में होते हैं। तो ये कप्तान और वाइस कप्तान का ऑप्शन था दोस्तों। तो ये पूरी जानकारी थी दोस्तों, होप करता हूँ आपको पूरी जानकारी समझ में आई होगी। अगर समझ में आएगी तो वीडियो को जरूर लाइक कर देंगे। और दोस्तों और आपको मैं एक वीडियो और अपलोड करूँगा कल सुबह, जिसमें दोस्तों छः टीम आपको ग्रैंड लीग की मिलेगी और उसमें से दो टीम एसएल की भी रहेगी। ये टीम भी आप लगा सकते हो और छः टीम की कॉम्बिनेशन आपको और भी मिलेगी। तो उसको, उसको पाने के लिए आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लें और हमारे चैनल को भी SUBSCRIBE कर लें। टेलीग्राम ग्रुप के नीचे डिस्क्रिप्शन पे लिंक होगा दोस्तों, वहाँ पे आपको फाइनल टीम टॉस के पहले, टॉस के बाद मिल जाएगी। मैच से पहले आपको वहाँ पे फाइनल टीम मिलेगी। तो टेलीग्राम ग्रुप को भी जरूर ज्वाइन कर जाएंगे, नीचे डिस्क्रिप्शन पे लिंक होगा दोस्तों। तो होप करता हूँ आपको पूरी एनालिसिस समझ में आएगी। तो थोड़ा सा सबको सपोर्ट करना है, वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है और SUBSCRIBE करना है, अपने भाई का थोड़ा सा हौसला बढ़ाना है दोस्तों। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।